बच्चों हमने अपने क्रिया कलाप में इन तीन मिश्रणों को 15 मिनट के लिए इस ते रवस्था में छोड़ दिया था तो आईए 15 मिनट के बाद हम अपने क्रिया कलाप को आगे बढ़ाते हैं इसके लिए हमें कुछ अत्रिक्त सामग्रियों के आवशक्ता होगी जो की हैं चाड़ी, स्टेंड, एक अन्य पात्र और चन्ना पत्र हमें इन मिश्रणों को चन्ना पत्र की सहायता से चानना है और देखना है कि क्या चन्ना पत्र में कुछ अव्यवी कर शेश रह जाते हैं चलिए चन्ना पत्र को उप्योग किस प्रकार करना इसे देख ले चन्ना पत्रक को आपको इस प्रकार से एक बार मोड़ना होगा पुना इसे मोड़ लीजे और फिर इस प्रकार एक शंक्वा कार आकरिती बना कर हम इसे चाड़ी में इस प्रकार से सेट कर देते हैं तो बच्चों हमारा चन्ना पत्रक तयार है और सबसे पहले हम बीकर क जिसमें हमने नमक का मिश्रण बनाया हुआ था इसको हम चान कर देखते हैं इसके लिए इस प्रकार से काच की छड़ को हमने सेट किया हुआ है और अब हम धीरे धीरे इस काच की छड़ की साहता से अपने मिश्रण को छानने का प्रयास करते हैं धीरे धीरे आपको इस मिश्रण को पातर में डालना होगा तो भच्चों हमने बीकर का के मिश्रण को छान लिया है देखते हैं चन्ना पत्रक में क्या हमें कोई अव्यवी कण दिखाई देते हैं ये देखिए हमें चन्ना पत्रक में कोई भी अव्शेश कण दिखाई नहीं दे रहे हैं चलिए यही प्रक्रिया अब हम बीकर ख के साथ अपनाते हैं और बीकर ख के लिए हमें पुना, जिसमें हमने दूद का मिश्रण बनाया हुआ था, पुना चन्ना पत्रक तयार करना होगा, वही प्रक्रिया से हम चन्ना पत्रक अपना तयार करेंगे, बीकर ख जिसमें हमने दूद का मिश्रण बनाया था, इसे चानना होगा, इसे चानने क की प्रक्रिया भी हम बिल्कुल बीकर्का की तरह ही करेंगे काज की छड़ बच्चों आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि हमें छन्ना पत्रक अलग-अलग इस्तमाल करने हैं कि इसे भी छानने की प्रक्रिया शुरू करते हैं तो बीकर्खा के मिश्रण को भी हमने चान लिया है आईए चन्ना पत्रक को चेक कर लेते हैं हमारे चन्ना पत्रक में कोई अवशेश कण तो नहीं रह गये हैं देखिए चन्ना पत्रक में कोई भी अवशेश के कर नहीं है बीकर्गा के मिश्रण को चानने के लिए हम पहले इस पात्र को फिर से खाली कर लेते हैं तो बच्चों अब हम बीकर्गा के मिश्रण को चान लेते हैं देखिए इस मिश्रण के कण तली में बैठे हुए हैं इसलिए इसलिए चानने के लिए हम थोड़ा सा इस तरह से कणों को वित्रित कर लेते हैं और फिर चानने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं तो बच्चों चनना पत्रक को चाड़ी से अलग कर लीजिए और हम देख सकते हैं कि चनना पत्रक में ये देखिए हमें अवशेश के कण दिखाई दे रहे हैं तो बच्चों इस प्रकार बीकर क जिसमें हमने नमक का मिश्रण लिया था उसको चानने पर हमें चनना पत्रक में कोई भी अवशेश के कण प्राप्त नहीं हुए ना ही उसकी तली में कोई कण बैठे थे परन्तु हमें उसमें प्रकाश का पत्वी दिखाई नहीं दे रहा था ऐसा इसलिए क्योंकि उसमें मिलने वाले मिश्रण में नमक में जो हमने मिलाया था उसके सारे कण समान रूप से उसमें वित्रित हो गये थे ऐसे मिश्रण को हम वीलियन कहते हैं बीकरखा जिसमें हमने दूद का मिश्रण लिया था जब दूद को हम दूद के मिश्रण को हमने चाना तो हमें उसमें कोई भी अफशेश के कंट छना पत्रक में दिखाई नहीं दिये और नहीं कोई कंट तली में बैठा हुआ था परंतु फिर भी उसमें हमें प्रकाश का सकरापत दिखाई दिया था ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारे पास जो उसमें अव्यवी कंट थे वो बहुत ही सूक्षम होते हैं जो की आखों से देखे नहीं जा सकते ऐसे मिश्रण को हम कहते हैं कोलाइट बीकरग जिसमें हमने चोक पौडर मिलाया था उस मिश्रण में हमें अव्यवी कंट दिखाई भी दिये और साथ ही हमें छन्ना पत्रक में भी वो प्राप्त हुए थे प्रकाश का पत भी हमें उसमें फैला हुआ दिखाई दिया था इस प्रकार के मिश्रन को हम निलम्मन कहते हैं तो बच्चो समांगी मिश्रन जो होता है उसे हम वीलियन कहते हैं और जो विश्मांगी मिश्रन होते हैं वो कोलाइट और निलम्मन कहलाते हैं